हेलो फ्रेंड अल्टीमेट डॉड में आपका स्वागत है आज आपको दिखाएंगे राउटर का जो पेज होता है उसमें जो डिफॉल्ट पास्वाद आता है admin and admin username आता है admin and password आता है admin उसको हम कैसे change करें वो बहुत ही easy है लेकिन वो change करना बहुत ही ज़रूरी होता है कोई भी बंदे आपका wifi का नस्तिक होगा तो उसको by default password पता ही होता है admin username and password admin तो उसको दरान आपको वो एक बार आपका router में घुश जाए उसके बाद आपका जो router का जो security system का जो password डालावा है और easily crack कर सकता है easily देख सकता है तो पहले आपको router का जो default IP है उसमें जाना है चलिए देखते हैं कैसे होता है पहले आपको जाना होगा Google Chrome में है और उसका बाद आपका जो router का डिफल्ट गेटवे पासवर्ड है 192.168.0.1 मेरा admin है username and password भी admin है ठीक है हम sign in किये उसके बाद आपको जाना है system टूल में system tool में आपको जाना है ठीक है system tool में आपको जाना होए उसके बाद आपका option आएगा password का तो आपका जो old username है मेरा तो admin है एंड पासवर्ड भी admin है एंड टैब यूसर नेम मैंने आपका पासवर्ड मैंने पासवर्ड चुस कर लिया आपको आप जो अभी राउटर का जो अभी पासवर्ड दिया हुआ है और सॉरी मैंने अभी सो रोप दिया है कि एस और यो अभी देखिए मेरा अल्रेडी पासवर्ड सेफ हो गया वाई डिफॉर्ड ठीक है तो एक बर आपको कोई बंदा ऐसे admin admin करके आप बहुत ही लोग ऐसे गल्दी करते है तो admin admin करके आप लोग पासवर्ड दे देते हैं तो आपको बंदा जा के सीखूर्टी में जाएगा और आपका जो पासवर्ड है जो नेट्वर्ड में आपका जो पासवर्ड है हम सेठ करके रखा हूँ आए वह पासवर्ड इसली क्रैक कर लेगा ठीक है तो बहुत ही इसी चीज है कैसे करना है आपको दिखा दिआ फिर एक बर बोल रहा हूं system tool में जाना है उसके बाद आपको reboot का जो option होता है sorry password का जो option होता है उदर जाना है उसके बाद आपका जो old password है ठीक है माल लिजे आप कभी भी नहीं password change किये और name भी नहीं change किये तो उसका by default admin admin याता है और किसी-किसी दूसरे router में admin password का जाएगा में आपका router का जो model है उसका नीचे देखेगा उसके एक replay होता है उसका नीचे router का model देता है password पासवाट का तो पहले पहले जो router था admin admin आता था अभी नया जो router आता है टिपिलिंग या डिलिंग का जो भी राउटर आता है उस पासवाट का जाएगा admin नहीं रहता है उसका जाएगा आपका router का जो यह होता है टेग नंबर और आपको पासवाट में देने होता है तो आपको टेग नंबर हटा के और आपको टेग नंबर डाल के फिर सेठ खेल कर लेना कर लेना है उसको न्यू इसर नेम एंड नू पासवाट एंड कांफर्म पासवाट करके एंडबं से लेकिन अब लोग बहुत आसानी से आपको आपको कोई भी बन्दा आपको एजी बड dif शिर्टम में जाके आपका पासवाट चेंज भी कर लेगा तो आ सब कुछ ले लिया हुश का अबाद आपको पासफ़र्ट भी इधर से लिया हो अपको कुछ भी आपको आई पीवी लिखा हुआ भी नहीं है तो आप तो आप नहीं कर पाई को फिर आपका जो बार्डबेंड कनेक्शन जहां से लिया है उसको करने होगा बहुत ही लोचा होता है तो सबसे अच्छा है आप पहले मैंने पहले एक यूटुब पे वीडियो डाल के कैसे नाम बैक अप लेता है राउटर का जो बैक अप जे होता है कैसे लेता है मैंने एक वीडियो अलग करके हम बना के रखा हुआ है वह पहले देख लीजिए कैसे होता है वह भी बहुत ही उसकुल होता है और उसका बात आप पहले वह देख लीजिए उसका बात आपका ज जो व्लॉगिन का पेज होता है ओ पासवर आप पहले चेंज कीज़े क्योंकि यह बहुत ही उस्पूल चीज होता है सबको पता है एडमीन एडमीन आता है ठीक है तो ऐसी नया नया वीडियो हम लेके आएंगे आपके लिए और मेरा जो यूटूब का चैलेंग है प्रणि नूट परगे टो शूस्प्रीब